भारत की राजनीति ऐसी है कि जातिवाद कभी ख़त्म नहीं होगा, जातिवाद पे ही राजनीति होगी।
हम्म।
कहाँ रावण, कहाँ देश की जनता। नहीं, उन्होंने ये कहा था कि जाति के नाम पे समाज को जो लोग बांट रहे हैं उनका भी दहन होना चाहिए।
हम्म। नमस्कार, आप देख रहे हैं Live UP News24 और मैं हूं आपके साथ सोनल तिवारी। तो 2024 में कौन, इसकी नए वीडियो के साथ हम आपके साथ हो गए हैं हाजिर। पीएम Narendra Modi का एक बयान सामने आया है, बहुत ही बड़ा बयान सामने आया है। दशहरा पर उन्होंने द्वारिकाधीश में ऐसा कुछ कह दिया जिससे काफ़ी माहौल गर्म हो चुका है।
जी।
उन्होंने कहा कि आ, लोग समाज मतलब विपक्ष को निशाने में लेते हुए उन्होंने कहा कि आ, जातिवाद से समाज को बांटा जा रहा है। तो क्या लगता है आपको ये आ, मोदी जी के इस बयान में कितनी सच्चाई है?
नहीं, उन्होंने ये कहा था कि जाति के नाम पे समाज को जो लोग बांट रहे हैं उनका भी दहन होना चाहिए। इस तरीके को उन्होंने तो एक प्रधानमंत्री होने के नाते उनको इस तरीके का शब्द तो नहीं यूज करना चाहिए, क्योंकि चूँकि वो देश के प्रधानमंत्री और सभी लोग उनको भाई पीएम हैं, सभी लोग जानते हैं, तो उनको इस तरीके का बयान नहीं देना चाहिए कि दहन होना चाहिए।
हम्म हम्म हम्म
कहाँ रावण, कहाँ देश की जनता। तो विपक्ष में भी तो देश की जनता एक तरह से है, तो इस तरीके का बयान नहीं आना चाहिए।
बिल्कुल, तो ये बिल्कुल गलत है। तो लेकिन अगर बात देखी जाए तो ये कहीं ना कहीं इसमें थोड़ी तो सच्चाई है ही कि ये विपक्ष जो है ये जातिवाद काफ़ी हद तक फैला रहा है। क्या लगता है आपको?
सही बात है, लेकिन देखिए भारत की राजनीति ऐसी है कि जातिवाद कभी ख़त्म नहीं होगा, जातिवाद पे ही राजनीति होगी।
हम्म जी।
आप देख लीजिए।
लेकिन देश का राजा तो ऐसा मतलब देश का राजा ही कहेंगे जो आ, आ, नेता बना बैठा हो तो आ, उसे तो ऐसा होना चाहिए जो बिल्कुल भी जाति और धर्म ये सब ना देखे।
हाँ बिल्कुल सही। हाँ सही बात है, देश का राजा या देश का प्रधानमंत्री सबके लिए हैं, पूरे देश के लिए हैं।
जी।
जातिवाद नहीं करना चाहिए और जातिवाद नहीं है।
हम्म।
किसी भी पार्टी में जातिवाद होगा तो पार्टी चलेगी भी नहीं, और फिर तो पाँच साल के लिए जनता चुनती है, जातिवाद करेंगे पिछली बार हटा दी जाएंगे, यही होगा।
बीजेपी का कहना है कि उनकी पार्टी में तो जातिवाद बिल्कुल नहीं है, इसमें आपको क्या लगता है?
नहीं, जातिवाद हर पार्टी में है, कोई एक पार्टी नहीं है कि उसमें जातिवाद नहीं, चाहे बीजेपी हो, कांग्रेस हो, सपा हो, जो है, सब में जातिवाद सब में है। सब में सभी लोग देखें कि जात जाति के नाम पे भी राजनीति की जाती है, और जातिवाद ऐसा नहीं कि बीजेपी में, सब में जातिवाद है। ये कहना गलत होगा कि केवल सपा में है या कांग्रेस में है या बीजेपी में है, जातिवाद तो हर पार्टी में ही है और ये रहेगा भी, ये रहेगा।
जी।
ये कह देना अब आगे कि जाति हटनी चाहिए, जातिवाद या वंशवाद हटना चाहिए, तो ये हटने वाला नहीं। आप देख भी लीजिए, किसी भी पार्टी में उठा लीजिए, देख लीजिए, मैं किसी को नहीं कह रहा हूँ, लेकिन जातिवाद सब में है।
जी। वंशवाद की बात करें तो मेरे ख्याल से तो ये काफ़ी गलत चीज़ है, आपको क्या लगता है?
हाँ बिल्कुल, वंशवाद नहीं होना चाहिए किसी भी, सब जो सही है उसको मौका मिलना चाहिए। ये थोड़ी है कि अब
और आजकल हर पार्टी में अगर खासकर कांग्रेस और सपा की बात करें तो वंशवाद तो वहाँ काफ़ी हद तक चल रहा है।
ठीक है, अखिलेश यादव को तो विरासत में पूरी पार्टी ही मिली है, कांग्रेस को भी देख ही रही हैं आप, राहुल गांधी कहाँ कहाँ सोनिया।
बिल्कुल। हम्म। सिर्फ एक बीजेपी ही है जिसमें वंशवाद नहीं चल रहा है, मुझे ऐसा लगता है। क्या लगता है आपको?
बीजेपी में भी वंशवाद है, आप देखिए पिछले जो
लेकिन टॉप लीडर की हम बात करेंगे ना तो उसमें तो ऐसा कुछ भी नहीं है।
हाँ उसमें नहीं है। मोदी जी कहते हैं कि आ, मेरा तो कोई नहीं है, परिवार भी नहीं है, तो उसमें नहीं है। लेकिन पीछे बीजेपी में भी पीछे देख लीजिए तो आप वंशवाद है, ऐसा नहीं है। अभी भी देख लीजिए, अभी
अभी ये, अ, किस अभी कौन वंशवाद कर रहा है बीजेपी में, क्या लगता है?
कुछ पार्टीज हैं, कुछ पार्टीज के जो नेता हैं अदर स्टेट में हैं, चाहे अपने ही उत्तर प्रदेश में भी ले लीजिए तो कुछ नेता के लोग हैं जो हैं पार्टी में बने हुए हैं।
लेकिन मुझे ऐसा लगता है ये सीएम और पीएम पद की अगर बात करें बीजेपी में तो, तो ऐसा कुछ भी नहीं है।
हाँ, इस पद पे तो नहीं है भाई, ये ये एकदम सच्चाई है कि योगी जी के उत्तराखंड से हैं, लेकिन उनके पार्टी का कोई भी नहीं है, क्योंकि वो शादी भी नहीं की, ये भी नहीं है कि नहीं वो अपने लोगों को लाके कोई बड़ी पद या मिनिस्टर पद दे दिए हों या मोदी जी को ले लीजिए, ये नहीं है।
तो ये काफ़ी अच्छी चीज़। बिल्कुल।
ये बात सही है कि नहीं है, कोई भी नहीं।
तो चलिए मोदी जी के इस बयान के बारे में तो आपसे बातचीत हो गई। वहीं मैं आपसे ये भी पूछना चाहती हूँ कि इंडिया गठबंधन की अगर बात करें तो क्या लगता है आपको ये गठबंधन कब तक चल पाएगा?
जी।
क्योंकि आ, जैसे जैसे आ, इलेक्शन की तारीख पास आ रही है तो ऐसा लगता जा रहा है कि अब धीरे धीरे इसमें दरार पड़ती जा रही है इंडिया गठबंधन में।
पढ़ती जा रही। अभी तक जो मैसेज सोनल आया यही है, सही बात बोल रही हैं कि आप एक तरीके से लग रहा है कि इसमें एक खटास, हाँ, दरार पड़ती जा रही है, क्योंकि अब अभी एमपी में आप देख लीजिए, एमपी में चुनाव है और कांग्रेस और सपा को लेकर के दो तीन रोज से सीट बंटवारे को लेकर के, सीट शेयरिंग को लेकर के काफ़ी हो रही थी कि हम इतने कैंडिडेट उतारेंगे, वो उतने, और एक तरफ ये कह रहे हैं कि हम इंडिया गठबंधन साथ में हैं, तो ये ये हाँ नीतीश अब तक चुप थे, लेकिन अब तो वो भी उतार रहे हैं।
दरार पड़, बिल्कुल। हम्म। जी। हम्म। वहीं अगर नीतीश कुमार की जेडीयू की बात करें तो वो उन्होंने
और नीतीश, मैं पहले भी वीडियो में बताया कि नीतीश अपने आप में ठीक-ठाक नेता हैं, बिहार में अच्छी राजनीति है, लंबे समय से बने हुए हैं, और अब जाके वो बोल रहे हैं, अब वो भी अपने पार्टी के लोगों को एमपी में उतारने की बात कर रहे हैं।
अलग से। हम्म।
अब लेकिन ये बात सही है कि उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ी पार्टी अगर है तो ये सपा है।
सपा भी अगर देखा जाए तो सपा भी अगर देखा जाए तो इंडिया गठबंधन के लिए बहुत ही अहम पार्टी है।
बीजेपी को अगर छोड़ दिया जाए, बिल्कुल एकदम अहम पार्टी है, क्योंकि उत्तर प्रदेश में सबसे ठीक-ठाक जो है अखिलेश की पार्टी है, सपा पार्टी है।
जी।
अब उसमें क्या है कि अगर देख लीजिए इनके इनके साथ अगर नहीं पार्टी आती है तो फिर मुश्किल होगा, दिल्ली तक का रास्ता तय करना बिल्कुल मुश्किल होगा।
बिल्कुल। मुश्किल होगा।
हम्म।
तो क्या लगता है आपको इंडिया गठबंधन को जुड़ के रहना चाहिए बीजेपी का सामना करने के लिए?
अब ये आने वाला समय बताए, बीजेपी का सामना अगर करना है तब तो पार्टी को जुड़ के ही रहना पड़ेगा।
और जिस तरीके से खटास आ रही है गठबंधन में, उससे क्या लगता है आपको बीजेपी का फायदा होगा?
जो आप अगर ये लोग नहीं चल पाते हैं तो ज़ाहिर सी बात है बीजेपी को फ़ायदा होना ही होना है। और अगर ये जुटते भी हैं तो वो लोग तो कह रहे हैं कि ये चलना वलना है नहीं, जितने दिन का है है। और चार से छः महीने बचे हुए हैं, पता चल जाएगा कि इंडिया गठबंधन कितना सही है कितना गलत है और कौन जीत रहा है कौन हार रहा है, ये तो पता ही चला जाएगा।
जी। हम्म तो चलिए अब ये देखना काफ़ी दिलचस्प होगा कि क्या ये इंडिया गठबंधन टिक पाता है या नहीं, और अगर ये अगर साथ भी जुड़े रहते हैं तो आखिर कब तक। तो अब ये देखना काफ़ी दिलचस्प होगा। तो आप भी अपनी राय बताइएगा कमेंट्स में कि आपको क्या लगता है कब तक ये इंडिया गठबंधन टिक पाएगा, या हमेशा ही ऐसा बना रहेगा या तो फिर ये दरार पड़ जाएगी बीच में। तो आप अपनी राय कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, देखते रहिए live UP news 24।